नमस्कार दोस्तों, अट्ठाईस तारीख को नई पार्लियामेंट बिल्डिंग का inauguration होने जा रहा है। पार्लियामेंट यानी कि the temple of democracy. अब इसका inauguration में बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई है। जो रूलिंग पार्टी है, रूलिंग पार्टी का कहना है कि इसका जो inauguration है वो पीएम मोदी करेंगे, और जो अपोजिशन है उनका कहना है कि inauguration प्रेसिडेंट के हाथों से होना चाहिए। देखिए, ये जो मुद्दा है ये एक बहुत ही हाई लेवल हाइप पकड़ गया है, जिसमें कि बीस पॉलिटिकल पार्टीज का कहना है कि हम इस पूरी inauguration सेरेमनी को बॉयकॉट कर देंगे, और वहीं कुछ पॉलिटिकल पार्टीज का कहना है कि हम इसको अटेंड करेंगे। तो ओवरऑल क्या मुद्दा है हम इस वीडियो में जानेंगे, और साथ ही साथ हम ये जानेंगे कि ये जो एक नया वर्ड चर्चा में है सेंगल, ये ओवरऑल क्या होता है, क्योंकि ये भी आजकल बहुत ही ज़्यादा चर्चा में है। क्योंकि जब ब्रिटिशर्स गए थे तो इसको नेहरू जी के हाथों में थमा के गए थे नाइनटीन फोर्टी सेवन में, तो उस टाइम से लेके आज तक ये जो है ये पार्लियामेंट में नहीं रखा गया है। तो इसी को हम इस बारे में चर्चा करें कि ओवरऑल ये क्या चीज़ है, और साथ ही साथ हम इस पूरी चीज़ को डीप में जान रहे होंगे और अपोजिशन पार्टी इसको किन आर्टिकल्स का वास्ता देके अपनी बात को मनवाने की कोशिश कर रही है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, ऑपोजिशन पार्टी का कहना है कि ये जो पूरा inauguration है वो राष्ट्रपति के हाथों से होना चाहिए, जो कि Draupadi murmur जी हैं अभी इस टाइम पे, तो इनके हाथों से ही ये पूरा inauguration होना चाहिए। और रूलिंग पार्टी है जो कि बीजेपी है, रूलिंग पार्टी का कहना है कि नहीं, ये जो पूरा काम है ये बीजेपी के हाथों से होना चाहिए, क्योंकि ओवरऑल इस पूरी स्कीम को जो है बीजेपी पार्टी ने ही पास किया है, और ओवरऑल जो कुछ भी पैसा जो लगा है वो इसी इन्हीं के टाइम पे लगाया गया है, तो इसीलिए बीजेपी को इसका inauguration करना चाहिए। और वहीं पे रूलिंग पार्टी का कहना है कि आर्टिकल साठ और आर्टिकल एक सौ ग्यारह, मतलब कि एक सौ ग्यारह आर्टिकल, इन दोनों के तहत ये जो inauguration है ये प्रेसिडेंट के हाथों से होना चाहिए। अब मैं इस आप लोगों को बताऊंगा कि ओवरऑल ये दोनों आर्टिकल्स भी क्या कहते हैं। तो देखिए, ये जो दोनों आर्टिकल है, आर्टिकल साठ जो है अफर्मेशन और ओथ की बात करता है कि शपथ समारोह की बात करता है जो कि सी जे आई लेते हैं, और दूसरा आर्टिकल एक सौ इक्कीस यानी कि एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह बात करता है कि जो कोई भी लॉ जब तक प्रेसिडेंट साइन नहीं करेगा तब तक वो जो लॉ पारित नहीं होगा। ये तो आप लोगों को भी पता होगा कि एक बार जो बिल होता है वो लोकसभा में पास होता है, फिर राज्यसभा में पास होता है, इन दोनों से पास होने के बाद फिर बिल जाता है प्रेसिडेंट के पास, और जब तक प्रेसिडेंट साइन नहीं करते हैं तब तक ये जो बिल है ये पास नहीं होता है। तो इसी चीज़ की बात की गई है आर्टिकल दो एक सौ ग्यारह में। ये इन दोनों आर्टिकल का वास्ता दे रहे हैं अपोजिशन कि इन दोनों आर्टिकल्स के तहत इसका inauguration करना चाहिए प्रेसिडेंट को। और वहीं पे बीजेपी का मैंने आपको बता दिया कि ये रूलिंग पार्टी है, उनका क्या कहना है। ये सबको डिफेंड करते हुए जो हरदीप सिंह पुरी हैं जो कि बीजेपी को डिफेंड कर रही हैं इस टाइम पे, इनका कहना है कि जब अगस्त नाइनटीन सेवेंटी फाइव में जब पार्लियामेंट एनेक्सी, यानी कि ये एक एनेक्सी पार्लियामेंट कह सकते हैं आप लोग, जैसे पार्लियामेंट के अंदर ही एक कोई स्ट्रक्चर यानी कि कोई एक जो बिल्डिंग पार्लियामेंट के अंदर ही, उसका उद्घाटन जो है उस टाइम पे इंदिरा गांधी जी ने किया था। और जब लाइब्रेरी बनी थी पार्लियामेंट के अंदर तो उसका भी जो फाउंडेशन स्टोन है वो राजीव गांधी जी के द्वारा रखा गया था उस टाइम पे, जो कि उस टाइम में पीएम थे नाइनटीन एटी सेवन में।
तो जब इन दोनों ने जब जो काम किया है तब कोई तब किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं थी। तो आज के टाइम पे जब नई पार्लियामेंट बिल्डिंग का उद्घाटन पीएम मोदी कर रहे हैं तब अपोजिशन सवाल क्यों उठा रहा है? क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि ओवरऑल जो ये जो ये दोनों काम है नाइनटीन सेवेंटी फाइव और नाइनटीन एटी सेवन में ये राजीव गांधी जी और इंदिरा गांधी जी के टाइम पे हुआ था। तो इन्हीं लोगों ने एक तरह से इसका उद्घाटन भी किया था। पर इस टाइम पे इनका कहना है कि इस टाइम पे ये जो काम है ये भी मोदी जी को ही करना चाहिए। तो ओवरऑल ये कहना है हरदीप सिंह पुरी, जो कि बीजेपी को डिफेंड कर रहे हैं इस टाइम पे अपोजिशन से। पर इन्होंने एक स्टेटमेंट और दी थी जिससे मैं पूरी तरह से डिसएग्री करता हूँ। अब इनकी जो अगली स्टेटमेंट है वो क्या है, इन्होंने कहा है कि प्रेसिडेंट जो है वो किसी भी हाउस के मेंबर नहीं होते हैं, कि ना ही लोकसभा के और ना ही राज्यसभा के। तो इस इसी के नाते जो ये जो इनॉग्रेशन है ये प्रेसिडेंट को नहीं करनी चाहिए। तो इस बात से मैं पूरी तरह से डिसएग्री करता हूँ, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि अकॉर्डिंग टू आर्टिकल उन्यासी जो पार्लियामेंट है, जो पार्लियामेंट बनती ही तीन लोगों से है, किन किन से? राज्यसभा, लोकसभा और खुद प्रेसिडेंट, ठीक है ना। तो जब इन तीनों लोगों से ही पार्लियामेंट बनती है तो इनका जो ये पूरा स्टेटमेंट है इससे मैं पूरी तरह से डिसएग्री करता हूँ, क्योंकि ओवरऑल पार्लियामेंट प्रेसिडेंट खुद पूरे पार्लियामेंट का एक पार्ट है, बिना प्रेसिडेंट के पार्लियामेंट हो ही नहीं सकती अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो अब मैं देखो आप लोगों को पूरा ओवरऑल सिनेरियो बता दिया कि ओवरऑल क्या सिनेरियो होने वाला है, और एट the last मैं अपना ओपिनियन बताऊंगा, और साथ ही साथ आप लोग अपना ओपिनियन जो है वो कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि आप लोगों का क्या ओपिनियन है इस पूरे केस के बारे में कि किसको इस तरह से इसका inauguration करना चाहिए। पर उससे पहले हम जानते हैं कि ओवरऑल कौन कौन सी जो पार्टी है वो इस चीज़ को बॉयकॉट कर रही है, क्योंकि तो इस पर सबसे पहले आता है कांग्रेस, ठीक है ना, कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, टी एम सी, ठीक है ना, डी एम के जनता दल, आम आदमी पार्टी जो कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है, नेशनल कांग्रेस पार्टी, शिवसेना, और ये जो आप पूरी लिस्ट देख सकते हैं जिसमें कि ये समाजवादी पार्टी जो कि यू पी में भी इस टाइम पे मतलब बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग पे है। तो ये जो कुछ पार्टी हैं, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, ये कुछ पार्टियां हैं जो कि इस चीज़ को पूरी तरह से बॉयकॉट कर रही हैं। अब ओवरऑल इस पूरी चीज़ में कितने जो एम पी है ये कंसिस्ट करते हैं two hundred forty two M P, यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ये जो कंसिस्ट करते हैं, क्योंकि ओवरऑल जो मेजोरिटी है वो तो बीजेपी के पास ही है, इसीलिए ये जो आप लोगों के एम पी की संख्या इतनी कम लग रही होगी, पर ओवरऑल जो रूलिंग पार्टी है वो बीजेपी के पास ही है, तो इसीलिए आप लोगों के एम पी कम लग रहे होंगे। और ये जो पार्टियां हैं ये बॉयकॉट करने की बात कर रही हैं कि हम इस पूरे inauguration को बॉयकॉट कर रहे हैं। ये है पूरी टोटल ट्वेंटी पार्टियां, बीस पार्टी, ठीक है। और दूसरे नंबर पे अटेंड कौन कौन सी पार्टियां करेंगी, अटेंड करने वाली है खुद बीजेपी, ठीक है ना, जो कि एन डी ए की सदस्य है बीजेपी, तो बीजेपी, ठीक है, शिवसेना जो कि एकनाथ शिंदे जिसके फाउंडर थे, और National People Party, Nationalist Democratic Progressive Party, ये जो पूरी आप लिस्ट देख सकते हैं कि ये जो पार्टियां हैं ये कुछ जैसे छोटे छोटे एरिया की कुछ छोटी छोटी पार्टियां हैं, तो ये इस पूरी इस पूरी सेरेमनी को अटेंड करेंगी। तो आप लोगों को मैंने दोनों बता दिया कि कौन इसको बॉयकॉट करेगा, कौन इसको अटेंड करेगा। अब मैं आप लोगों को अपना ओपिनियन बताता हूँ, पर उससे पहले मैं ये जो सेंगल है इसके बारे में भी बात कर लेते हैं कि ओवरऑल ये सेंगल क्या है। देखिए जो ये सेंगल जो आप कहते हैं ऐसे, तो ये आप लोगों ने पुराने टाइम पे राजा महाराजा देखा होगा जो कि अपने हाथों में ये जो एक छड़ी टाइप की पकड़ के रूल किया करते थे। तो उसी चीज़ को रिप्रेजेंट करते हुए नाइनटीन फोर्टी सेवन में जब आज जब आज़ादी के टाइम पे जब ब्रिटिशर्स जा रहे थे तो उनके दिमाग में एक आइडिया आया कि क्यों ना सिर्फ हाथ मिलाने की बजाय, क्योंकि जब नाइनटीन फोर्टी सेवन जब वो जाएंगे तो हाथ मिला के नेहरू जी को पूरे इंडिया की सत्ता सौंपने सौंपने से अच्छा है एक सेंगल जो कि एक तरह से एक स्टिक की तरह होता है, इसको as a responsibility Jawaharlal Nehru ji को सौंप दिया है, क्योंकि big power come big responsibility, ये चीज़ तो आप लोगों ने सुनी होगी। तो इसी चीज़ को शो करते हुए ये जो चीज़ है ये ब्रिटिशर्स ने, जो कि उस टाइम पे माउंटबेटन थे, तो उस टाइम पे उन्होंने नेहरू जी को ये चीज़ सौंपी थी। तो तब से लेके ये इलाहाबाद के अंदर ये जो चीज़ है ये रखी गई थी। तो अब इस चीज़ को वहाँ से लाकर ये अब रखी जाएगी पार्लियामेंट के अंदर, जो लोकसभा स्पीकर है उनकी सीट के बगल में इस चीज़ को रखा जाएगा। ये रिप्रेजेंट करेगा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक इंडिपेंडेंट इंडिया की एक एक छवि को दर्शाएगा, जो कि एक तरह से ये पूरा दिखाया कि अब पूरे इंडिया को जो अधिकार है, जो पूरे इंडिया की जो सत्ता है वो आज हमारे हाथों में है, यानी कि इंडियंस के हाथों में है। आप लोग इसे देख सकते हैं। और ये जो पूरा वर्ड है ये ये तमिल वर्ड से लिया गया था सेमाई, ठीक है ना, इस जिसका मतलब है राइटियस्ट, यानी कि इस जिम्मेदारी, हमारा अधिकार, इसका तात्पर्य है। तो आप लोगों को एक तरह से इसे देख के प्राउड होना चाहिए कि ओवरऑल जो इंडिया की पूरी अधिकार है, पूरा जो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो हमारे हाथों में है, इसमें कोई भी अदर कंट्री का कोई भी हस्तक्षेप नहीं होगा। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ अपना ओपिनियन। देखिए ओवरऑल जो ये पूरा मुद्दा है ये क्या है कि जो उद्घाटन है, जो इनॉग्रेशन है, वो किसके हाथों से होना चाहिए। तो ओवरऑल मेरा मानना है कि कि पार्लियामेंट एक तरह से एक टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी है, तो पार्लियामेंट जो है वो हमेशा रहेगा, यानी कि आप लोग तब से देख रहे हैं जो हमारी पुरानी वाली पार्लियामेंट बिल्डिंग कब से खड़ी है, तो ये पार्लियामेंट है ये हमेशा रहेगा, यानी कि फ़र्क नहीं पड़ता कौन सी पार्टी आ रही है, बी जे पी आ रही है या फिर कांग्रेस आ रही है, कोई सी पार्टी भी आ रही हो, तो ये इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता। और एट the end जो प्रेसिडेंट है वो first person of the India, यानी कि भारत के प्रथम व्यक्ति में से एक है, यानी कि भारत के प्रथम व्यक्ति हैं, तो इनका ही पूरी तरह से फर्ज बनता है इसको इनॉग्रेट करने का, ना कि कोई पी एम, क्योंकि एट the end जो पी एम है वो खुद एक मेंबर होता है लोकसभा का। आप, आप लोगों ने अगर पॉलिटी पढ़ी हो तो पी एम जो होता है वो एक सिर्फ और सिर्फ एक मेंबर होता है पार्लियामेंट का, यानी कि लोकसभा या फिर राज्यसभा जिसने भी उसे इलेक्ट किया है तो उसका सिर्फ एक सदस्य होता है, उसकी भी सीट वहीं होती है जहाँ की बाकी एम पी बैठते हैं और उस सामने बैठता है लोकसभा स्पीकर। तो एट the end जो यहाँ पे जो हाईएस्ट पोस्ट है, हाईएस्ट जो रैंक है वो प्रेसिडेंट की, तो प्रेसिडेंट को ही यहाँ पे इसका इनॉग्रेशन करना चाहिए, क्योंकि एट the end जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से सबसे जो बड़ी जो रैंक है, सबसे बड़ा जो पद है वो प्रेसिडेंट का है, ना कि पी एम का। पी एम के पास भले ही रेस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा हो, पर पी एम का जो पद होता है वो उससे नीचे ही आता है। और एट the end जो पी एम होता है वो सिर्फ और सिर्फ एक मेंबर होता है लोकसभा का। तो इसीलिए मेरा तो ओपिनियन है कि जो प्रेसिडेंट को ही इसका इनॉग्रेशन करना चाहिए। अब आप लोगों का क्या ओपिनियन है, आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।